हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Agri Power JAIPUR के ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Sharad और आज हम फिर से एक बार टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो है एंटोमोलॉजी के हम आपके सामने लेकर आए हैं और इसी के साथ और इसी के साथ हम आज की जो क्लास है उसको आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको छोटे से एक बात बता देना चाहता हूँ कि जो R P S C double A O है, R P S C double A O का जो सिलेबस है भाई, ठीक है, वो सिलेबस जो है इसके अंदर आपको वो दोनों रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगी, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों मिलेंगे और इसके साथ साथ जो है आपको जो टेस्ट सीरीज़ है वो भी इसके अंदर देखने के लिए मिलेगी। लेकिन इसका जो अभी प्राइस है, अभी हमने इकतीस सौ से कम करके इसका जो प्राइस है अभी स्टूडेंट्स मात्र इक्कीस सौ रुपये कर दिया है। ठीक है, ये अभी क्या है, कुछ लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है और जो वैकेंसीज है अभी जो सर्जित हो चुके हैं पद और आने वाले कुछ महीने के अंदर हो सकता है इसकी वैकेंसी आ जाए। इसी के साथ हम क्या करते हैं, इसको आगे बढ़ाते हैं और हमारी क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, फर्स्ट इंपॉर्टेंट हमारा जो क्वेश्चन है वो है गंदी बग। देखो सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जो गंदी बग है वो किसका पेस्ट है, वो है राइस का पेस्ट है। ठीक है, और इससे इसमें देखो क्या है, जो गंदी बग है ये किस तरीके का पेस्ट है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। ठीक है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। तो आपको यहाँ से दो चीज़ क्लियर हो रही है कि गंदी बग जो है राइस का सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। अब देखो इसके बाद में इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि लेप्टोकोरेसिया अक्यूटा जो है वो कौन सी स्टेज पर अटैक करती है। ठीक है, राइस की कौन सी स्टेज पर इसका अटैक देखने के लिए मिलता है। तो देखो हम ऑप्शन देखते हैं, फर्स्ट है इसका फ्लावरिंग स्टेज एंड देयरआफ्टर, ठीक है, फिर जो सेकंड वाला है प्री टिलरिंग स्टेज, और थर्ड है टिलरिंग स्टेज, और फोर्थ है नर्सरी स्टेज। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर होगा आपका flowering stage and thereafter. देखिए स्टूडेंट्स, ये फ्लावरिंग स्टेज है तो आपको यहाँ पर मिल्किंग स्टेज भी दिया होगा। ठीक है, मिल्किंग स्टेज भी इसको कहते हैं और यही क्या है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। तो जब भी गंदी बग जो होता है, गंदी बग का हमेशा जो अटैक देखने के लिए मिलेगा वो हमको किस पे देखने के लिए मिलता है भाई, या तो मिल्किंग स्टेज पे देखने के लिए मिलता है या फ्लावरिंग स्टेज, या फ्लावरिंग स्टेज के जो जस्ट बाद वाली जो स्टेज है वो कौन सी स्टेज होती है भाई, मिल्किंग स्टेज होती है। ठीक है, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, गुजिया weevil. Gujiya weevil is harmful pest of. देखो जो गुजिया वीविल है स्टूडेंट्स, ये किसका पेस्ट है, ये है व्हीट का पेस्ट है। ठीक है, और व्हीट के अंदर क्या होता है, कब आता है इसका अटैक, व्हीट की जो अर्ली स्टेजेस होती है, ठीक है, अर्ली स्टेजेस होंगी या हम बोले कि सीडलिंग जो स्टेज होगी, ठीक है, सीडलिंग स्टेज पे क्या होता है, इसका अटैक देखने के लिए मिलता है, या हम बोले कि नर्सरी कंडीशन जो होती है, ठीक है, नर्सरी स्टेज में क्या होगा, इसका हमको अटैक देखने के लिए मिलता है। तो ये क्या है, व्हीट का पेस्ट है। और व्हीट के अंदर कई बार आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा पूछ लिया जाता है कि इसका साइंटिफिक नेम देकर पूछ लिया जाता है। इसका साइंटिफिक जो नेम है वो है टाइनेमेकस इंडिकस। ठीक है, टाइनेमेकस इंडिकस क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है। और इसका साइंटिफिक नेम देकर के भी क्या होता है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि Teinomachus indicus is the harmful pest of, तो वो किसका पेस्ट है, वो राइस का, सॉरी व्हीट का पेस्ट है। और इसका जो कॉमन नेम है वो क्या है भाई, गुजिया विविल है। ठीक है, और इसके अलावा देखो व्हीट के अंदर जो दूसरे इंसेक्ट पेस्ट होते हैं, यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको डिस्कस कर लेते हैं। व्हीट के कुछ इंपॉर्टेंट पेस्ट है। देखो व्हीट इंसेक्ट पेस्ट के अंदर कौन कौन से आते हैं, एक तो है आपका गुजिया विविल, ठीक है, गुजिया विविल आता है एक तो, और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट और मेजर पेस्ट है वो क्या है भाई, व्हीट के अंदर टर्माइट। ठीक है, और व्हीट के अंदर और दूसरा इंसेक्ट कौन से लगते हैं भाई, एक होता है पिंक स्टेम बोरर। ठीक है, और व्हीट के अंदर इसके अलावा और कौन सा इंसेक्ट का अटैक आता है, वो आता है फिर आपके पास में आर्मी वर्म। ठीक है, तो ये देखो कुछ इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है जो व्हीट के अंदर क्या होता है, इनका अटैक देखा जा सकता है, जिसके अंदर से क्या है गुजिया विविल भी एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है। ठीक है, तो अब जो इसका जो आंसर जाएगा वो क्या जाएगा, व्हीट जाता है, व्हीट जाएगा। ठीक है, इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखो if a pest is confined to a particular area and occurs regularly its infestation is termed as. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगर कोई पेस्ट है और वो क्या है एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर क्या है, पर्टिकुलर एरिया के अंदर क्या होता है उसका अटैक देखने के लिए मिलता है। ठीक है, एक एरिया के अंदर क्या है उसका निश्चित क्या है उस एरिया के अंदर ही रेगुलरली अगर अटैक आ रहा है तो इस तरह का जो डैमेज है या इस तरीके का जो इन्फेस्टेशन है वो किस, उसको क्या कहते हैं, उसको जो टेक्निकल टर्म है उस टेक्निकल टर्म को क्या कहते हैं। देखो इसका जो टेक्निकल टर्म है वो है एंडेमिक। ठीक है, इसका जो राइट आंसर जाएगा स्टूडेंट्स वो जाएगा एंडेमिक जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसने खुद ने ही क्या कर रखा है, ये चीज़ को डिफाइन कर रखा है। देखो यहाँ पर इसने खुद ने ही कह रखा है पर्टिकुलर एरिया। ठीक है, पर्टिकुलर एरिया का क्या मतलब है कि कोई पर्टिकुलर यहाँ पे जियोग्राफिकल कंडीशन है और इस जियोग्राफिकल कंडीशन में ही क्या होगा, इस इंसेक्ट का अटैक दिखाई दे रहा है। तो मतलब क्या है कि ये क्या है, किसी पर्टिकुलर एक एरिया तक ही क्या है सीमित है। ठीक है, तो इसके आधार पर इसका जो आंसर जाएगा वो जाएगा भाई एंडेमिक जाएगा इसका आंसर। ठीक है, इसका आंसर क्या जाएगा, एंडेमिक जाएगा। इसके साथ देखिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई among the following which is the monophagous insect pest. देखिए भाई मोनोफेगस इंसेक्ट पेस्ट का सबसे पहले तो मैं आपको मतलब बता देता हूं कि मोनोफेगस क्या होता है।
देखो मोनोफेगस क्या होता है, feeds on a single host, ठीक है, कि ऐसा इंसेक्ट जो क्या करता है सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल होस्ट के ऊपर फीड करता है, उसको क्या कहते हैं, मोनोफेगस पेस्ट बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो हमारे पास में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चार ऑप्शन में से हमको क्या करना है कि राइस का, सॉरी जो आ, हमको मोनोफेगस पेस्ट को आइडेंटिफाई करना है। तो देखो मोनोफेगस पेस्ट की हम बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन हम देखते हैं सोरगम मिज। तो सोरगम मिस मोनोफेगस पेस्ट है क्या? जी नहीं, सोरगम मोनोफेगस पेस्ट नहीं है। मोनोफेगस का क्या मतलब होता है कि feeds on a single host, ठीक है, जो क्या करे किसी ना किसी एक सिंगल होस्ट पर ही क्या करे अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करे और सिंगल होस्ट को ही क्या करे फीड करे। तो इनके अंदर जो इसका राइट आंसर जाएगा वो आपके जाएगा कौन सा, yellow stem borer of rice, ठीक है। येलो स्टेम बोरर जो है वो कैसा है, राइस का मोनोफेगस पेस्ट है और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि देखिए जो येलो स्टेम बोरर होता है उसका सिर्फ और सिर्फ राइस पर ही आपको अटैक देखने के लिए मिलेगा और दूसरी किसी भी प्लांट के ऊपर या दूसरे किसी भी होस्ट के ऊपर क्या नहीं मिलेगा, उसका अटैक देखने के लिए नहीं मिलता है। जबकि जो सोरगम मिज होती है, सोरगम मिज का अटैक हमको दूसरी क्रॉप्स पे भी या जो अदर ग्रासेज होती है, वाइल्ड ग्रासेज होती है, उन पर देखने के लिए मिलता है। जबकि रेड हैरी कैटरपिलर जो है वो कैसा इंसेक्ट है भाई, ये पॉलीफेगस इंसेक्ट है, ठीक है। रेड हैरी कैटरपिलर जो है वो कैसा इंसेक्ट है, पॉलीफेगस इंसेक्ट है। और जो शूट बोरर है शुगर कैन का जो, ठीक है, शुगर कैन शूट बोरर जो है इसका भी अटैक क्या होता है, दूसरी कई ग्रासेस के अंदर या दूसरे कई होस्ट प्लांट में इसका अटैक देखने के लिए मिलता है। तो मोनोफेगस पेस्ट जो होगा वो कौन सा होगा, सिर्फ और सिर्फ yellow stem borer of rice होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा जाएगा, डी जाएगा, yellow stem borer of rice, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, a lady bird beetle is. भाई देखो लेडी बर्ड बीटल जो है वो क्या है, सबसे पहली चीज़ है कि लेडी बर्ड बीटल जो है वो क्या है या कौन से ग्रुप से बिलोंग करते हैं या कौन से इंसेक्ट ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि लेडी बर्ड बीटल्स जो होंगे वो कोलियोप्टेरा कौन से ऑर्डर में आते हैं भाई, कोलियोप्टेरा ऑर्डर के अंदर आते हैं। और लेडी बर्ड बीटल जो है वो कौन से ग्रुप के, कौन से ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, कोलियोप्टेरा से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब देखो ये है क्या होते हैं, ये किस तरीके का इंसेक्ट है, तो देखो इसके हम ऑप्शन पढ़ते हैं। An insect pest of cotton, जी नहीं, ये क्या नहीं है, कॉटन का पेस्ट नहीं है और ये ना ही कुकरबिट्स का पेस्ट है। ये एक्चुअल में क्या है भाई, ये प्रीडेटर होता है, ठीक है। ये क्या है, प्रीडेटर होता है। प्रीडेटर क्या है, such type of insect which is feeds on other insects, ठीक है। प्रीडेटर की सबसे पहले हम थोड़ी डेफिनेशन देख लेते हैं कि प्रीडेटर होता क्या है, ठीक है। तो तो देखो insect that feeds on any other insect. ठीक है, तो प्रीडेटर होता क्या है एक्चुअल में? Insect that feeds on any other insect की कोई ऐसा इंसेक्ट जो किसी दूसरे इंसेक्ट को खाता है। और दूसरी चीज जो है प्रीडेटर होते हैं वो कैसे होते हैं भाई? बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट होते हैं। कैसे होते हैं? बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट होते हैं। तो यहाँ से हमको दो तीन चीज़ पता चल रही है। पहली बात तो ये है कि लेडी बर्ड बीटल जो है वो कौन सा ऑर्डर से बिलोंग करता है भाई? कोलियोप्टेरा से बिलोंग करता है। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है, लेडी बर्ड बीटल सारे के सारे कैसे होते हैं? प्रीडेटर होते हैं। और प्रीडेटर होने के साथ साथ भी क्या है, ये बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट है। ठीक है, बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट है। और इन बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट का यूज़ जो है वो किसके लिए करते हैं भाई? हम सकिंग इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। ठीक है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट का कंट्रोल करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं भाई? लेडी बर्ड बीटल्स का यूज़ करते हैं। तो यहाँ से लेडी बर्ड बीटल के रिगार्डिंग जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे के सारे क्या हो गए, हमने यहाँ पर क्लियर कर लिए हैं। देन इसके बाद में हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए, desert locust is known as, देखिए भाई ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि डेजर्ट लोकस्ट को किस नाम से जाना जाता है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये क्वेश्चन जो है हाल ही के अंदर जो RPSC AO का एग्ज़ाम हुआ था, RPSC AO 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर ही पूछा गया था। ठीक है, उसके अंदर डेजर्ट लोकस्ट का नाम पूछा गया था कि डेजर्ट लोकस्ट का साइंटिफिक नेम पूछा गया था। ठीक है, इसी तरीके से अब देखिए डेजर्ट लोकस्ट का साइंटिफिक नेम कौन सा है। हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन जो है लोकस्ट माइग्रेटोरिया। ठीक है, लोकस्ट माइग्रेटोरिया का क्या है कॉमन नेम, सबसे पहले तो हम इनका एक एक कॉमन नेम करके देखेंगे। फिर है पतंगा सक्सिनाटा, फिर है शिस्टोसेरा ग्रिगेरिया। ठीक है, तो लोकस्ट माइग्रेटोरिया है, इसको क्या कहा जाता है भाई? लोकस्ट माइग्रेटोरिया को कहते हैं माइग्रेटरी लोकस्ट। ठीक है, लोकस्ट को, लोकस्टा माइग्रेटोरिया को क्या कहते हैं? माइग्रेटरी लोकस्ट। ठीक है, और पतंगा सक्सिनाटा जो होता है, पतंगा सक्सिनाटा को क्या कहते हैं? बॉम्बे लोकस्ट। ठीक है, ये हमारे पास में कौन सा हो गया? बॉम्बे लोकस्ट। अब हमारे पास में नेक्स्ट ऑप्शन कौन सा आता है? शिस्टोसेरा ग्रिगेरिया। भाई शिस्टोसेरा ग्रिगेरिया जो है इसका कॉमन नेम होता है डेजर्ट लोकस्ट। ठीक है, डेजर्ट लोकस्ट, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? शिस्टोसेरा ग्रिगेरिया। तो और हमको क्वेश्चन में क्या पूछा है कि डेजर्ट लोकस्ट का, desert locust is known as, तो डेजर्ट लोकस्ट का जो साइंटिफिक नेम होता है वो कौन सा होता है भाई? शिस्टोसेरा ग्रिगेरिया होता है। और यही क्या है आपका राइट आंसर है।
और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इनके आपको कॉमन नेम भी पता होने चाहिए। ये साइंटिफिक नेम आपको दिए हुए हैं जो इंडिया के अंदर क्या होता है, डिफरेंट टाइप की जो लोकस्ट स्पीशीज़ है उन लोकस्ट स्पीशीज़ का अटैक देखा जा सकता है। जैसा कि एक तो माइग्रेटोरी लो, माइग्रेटरी लोकस्ट है, इसका साइंटिफिक नेम लोकस्टा माइग्रेटोरिया है। पतंगा सक्सिनाटा है जिसका कॉमन नेम क्या है, बॉम्बे लोकस्ट है। और फिर है सिस्टोसेरा ग्रिगेरिया जिसका कॉमन नेम क्या है, डेजर्ट लोकस्ट है। ठीक है, इसके साथ साथ क्या होता है, इसको कई बार आपको फैमिली भी पूछते हैं कि लोकस्ट की फैमिली क्या है, तो भाई लोकस्ट की फैमिली है एक्रिडिडी। ठीक है, लोकस्ट की फैमिली अगर आपसे पूछे तो किस तरह की फैमिली है भाई, एक्रिडिडी फैमिली है। और इसका जो ऑर्डर की अगर हम बात करें तो ऑर्डर कौन सा आता है भाई इसमें, ऑर्थोप्टेरा। ठीक है, लोकस्ट कौन से ऑर्डर से बिलोंग करती है, ऑर्थोप्टेरा से बिलोंग करती है। और इसकी जो फैमिली है वो कौन सी है, एक्रिडिडी है। ठीक है, और उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट, देखो एक इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये किस तरीके का इंसेक्ट है, पॉलीफेगस, पॉलीफेगस इन नेचर। ठीक है, ये किस तरीके का पेस्ट है भाई, पॉलीफेगस पेस्ट है। और हाल ही के अंदर RPSC aao का एग्जाम लगा था एंटोमोलॉजी के अंदर, ठीक है, 2022 के अंदर, उसके अंदर पूछा था लोकस्ट जो वर्ड है उसका मीनिंग क्या होता है। ठीक है, लोकस्ट वर्ड का मीनिंग क्या होता है, तो भाई लोकस्ट वर्ड का मीनिंग होता है प्लेग। तो ये क्वेश्चन क्या है आपसे पूछे जा चुके हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है जहां से आपको लोकस्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे गए हैं या पूछे जा चुके हैं या इसमें से और फिर से क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, तो पॉसिबल जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ है वो सब हम यहाँ पर डिस्कस कर, डिस्कस कर चुके हैं। लेटेस्ट जो है अभी ये वाला क्वेश्चन आया था कि लोकस्ट वर्ड जो है उसका मीनिंग क्या होता है, उसका मीनिंग होता है भाई प्लेग। ठीक है, यहाँ तक आई बात समझ में। अब जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा उसकी तरफ बढ़ते हैं। देखिए, lac is secreted by a, देखो तो लेक क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ लेक क्या है। तो भाई देखो लेक एक तरीके की क्या है, रेजिन है। ठीक है, लेक एक तरीके क्या है, रेजिन है। रेजिन का क्या मतलब होता है कि भाई लेक क्या है, आ, हम बोल सकते हैं रेजिन है या फिर एक ऐसा पॉलीमर है जो किसके थ्रू सीक्रेट होता है, कोई इंसेक्ट है, इंसेक्ट के थ्रू सीक्रेट होने वाला एक फ्लेक्सिबल रेजिन जो है उसको हम क्या कहते हैं, लेक कहते हैं। और उसको कौन सीक्रेट करता है, तो भाई देखो हमारे पास में यहाँ पे चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन कौन कौन से हैं, फ्लाई है, मॉथ है, बटरफ्लाई है और लेक इंसेक्ट है। ठीक है, तो भाई इसका जो राइट आंसर जाएगा वो राइट आंसर क्या जाएगा, देखिए राइट आंसर है लेक इंसेक्ट। देखो लेक जो होता है वो कौन सीक्रेट करता है, लेक इंसेक्ट सीक्रेट करता है। और जो लेक होगा वो हमेशा कौन सीक्रेट करेगा, फीमेल।
ठीक है, फीमेल्स करती है। ठीक है, फीमेल्स जो होंगी वो कौन सीक्रेट करती है, लेक को सीक्रेट करती है। ठीक है, इसके बाद में जो आपके क्वेश्चन पूछा जाता है कि लेक इंसेक्ट होते हैं, लेक इंसेक्ट जो होते हैं उसके आपको फैमिली पूछी जाती है। ठीक है, फैमिली और ऑर्डर पूछा जाता है। तो इसका देखो लेक इंसेक्ट का जो एक साइंटिफिक नेम भी है वो है लेसिफर लक्का। ठीक है, ये साइंटिफिक नेम क्या है इसका, लेसिफर लक्का है, जो आपसे कई बार एग्जाम के अंदर पूछते हैं। और ये भी पूछा जाता है कि लेक लेक जो है वो किससे सीक्रेट होता है, वो होता है भाई लेक इंसेक्ट से। ठीक है, इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है for biological control of tomato fruit borer. देखो टोमेटो fruit बोरर जो है, फिर से हम पढ़ेंगे, for biological control of tomato fruit borer the ideal crop is. देखो ट्रैप क्रॉप कौन सी काम में लगाते हैं हम, वो है टोमेटो fruit बोरर के लिए। सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये जो टोमेटो fruit बोरर है, टोमेटो fruit बोरर का साइंटिफिक नेम मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये है भाई हमारे पास में क्या, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। ठीक है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा है। ये क्या है हमारा टोमेटो fruit बोरर है। ठीक है, टोमेटो fruit बोरर है। और क्या है इसके अंदर देखो होता क्या है साथ साथ में, ये किस तरीके का है, पॉलीफेगस इंसेक्ट है। ठीक है, ये क्या है, पॉलीफेगस नेचर का इंसेक्ट है। पॉलीफेगस होने के साथ साथ क्या होगा भाई, इसके अलग अलग नाम भी होते हैं, जैसे कि ये टोमेटो fruit बोरर भी है। ठीक है, अगर ओकरा के अंदर क्या होता है, ओकरा में भी इसका अटैक देखा जाता है। कॉटन के अंदर ही कॉटन बॉलवर्म या अमेरिकन बॉलवर्म के नाम से जाना जाता है। अगर इसका अटैक मेज़ के ऊपर आ रहा है तो मेज़ के ऊपर किस नाम से जाना जाएगा, ये कॉर्न वेबवर्म के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, तो देखिए ये क्या है, पॉलीफेगस नेचर का एक पेस्ट है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा, जो कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है ये भी हम यहीं डिस्कस कर लेंगे। इसकी जो फैमिली है भाई वो है नोक्टिडी, और ऑर्डर कौन सा हो जाएगा, ऑर्डर हो जाएगा आपका लेपिडोप्टेरा। ठीक है, तो ये तो क्या था, इस टोमेटो fruit बोरर का कुछ बेसिक डिस्क्रिप्शन है। अब देखेंगे ट्रैप क्रॉप का, ट्रैप क्रॉप क्या होती है और इसको कंट्रोल करने के लिए हम कौन सी ट्रैप क्रॉप काम में लगाते हैं। तो देखिए हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा के लिए जो सबसे बेस्ट ट्रैप क्रॉप मानी जाती है वो मानी जाती है मैरीगोल्ड। ठीक है, मैरीगोल्ड को हम क्या करते हैं, एज ए ट्रैप क्रॉप काम में लेते हैं, किसके कंट्रोल के लिए, टोमेटो fruit बोरर के कंट्रोल के लिए। टोमेटो fruit बोरर क्या है भाई, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा है, जो कैसा है, पॉलीफेगस नेचर का है और जिसकी फैमिली क्या है, नॉक्टूडी और ऑर्डर लेपिडोप्टेरा से बिलोंग करता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं ट्रैप क्रॉप को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। ट्रैप क्रॉप क्या होती है भाई, ट्रैप क्रॉप such crop which is used to attract the pest. ठीक है भाई, देखिए ट्रैप क्रॉप क्या होती है, क्यों लगाते हैं कि जो भी इंसेक्ट पेस्ट की स्पीशीज को क्या करेगी, वो अट्रैक्ट करेगी, और अट्रैक्ट करेगी तो क्या होगा, जो हमारी मेन क्रॉप है, मेन क्रॉप को क्या किया जा सकता है, इसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है। ठीक है, हमारी जो मेन क्रॉप है, मेन क्रॉप को प्रोटेक्ट किया जा सकता है कि क्या लगा करके, ट्रैप क्रॉप लगा करके। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा भाई, मैरीगोल्ड जाएगा। और टोमेटो फ्रूट बोरर के बारे में जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो सब हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली है। आइए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, Encarsia melanoleuca is a parasitoid of effective against. देखिए सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये हमने शायद पिछली क्लास में भी डिस्कस की थी, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एनकार्सिया मेलानोलुका जो है ये कैसा पैरासिटॉइड है। देखो ये बिलोंग करता है ऑर्डर लेपिडोप्टेरा से। ठीक है, यहीं से आपको सबसे बड़ा क्वेश्चन जो है एनकार्सिया मेलानोलुका से अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो सबसे पहली चीज़ तो ये पूछी जाती है कि कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है, तो वो बिलोंग करता है भाई लेपिडोप्टेरा से। यानी कि ये क्या है, एक तरीके का मोथ है, यानी क्या है, एक तरीके का ये मोथ है। और कौन से ऑर्डर से बिलोंग कर रहा है, लेपिड लेपिडोप्टेरा से। जबकि जितने भी पैरासिटोइड्स जो होंगे, जितने भी पैरासिटोइड्स होते हैं भाई, जनरली पैरासिटोइड्स कौन से ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, हाइमेनोप्टेरा से। ठीक है, जनरली किससे बिलोंग करते हैं, हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करते हैं। लेकिन क्या है, ये एक्सेप्शन है, अपवाद है ये एक। ठीक है, ये क्या है, एक्सेप्शन है। इसी की वजह से क्या है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 99% जो पैरासिटोइड होते हैं वो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करते हैं भाई, हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करते हैं। जबकि एप्रिकार्निया जो है वो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करेगा, लेपिडोप्टेरा से बिलोंग करेगा। अब देखिए ये किसके अगेंस्ट इफेक्टिव माना जाता है, इसका राइट आंसर जाएगा भाई शुगर केन पायरिला। ठीक है, इसका राइट आंसर कौन सा जाएगा, शुगर केन पायरिला जाएगा, क्योंकि शुगर केन पायरिला क्या है, ये किसका पेस्ट है, शुगर केन का, इसको बोलते हैं शुगर केन लीफ हॉपर। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, शुगर केन लीफ हॉपर भी कहा जाता है। ठीक है, शुगर केन का पेस्ट है ये, ये शुगर केन पायरिला है। पायरिला परप्यूसुला क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है। ठीक है, पायरिला परप्यूसुला क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है। और इसका ऑर्डर जो है, ऑर्डर कौन सा हो जाएगा भाई, ऑर्डर हो जाएगा इसका हेमिप्टेरा।
ठीक है, यहाँ तक आई बात समझ में। तो इसके रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर आपको पता चल ही गई। और शुगर कैन लीफ जो हॉपर जो होता है वो किस तरीके का पेस्ट है भाई, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। ठीक है, किस तरीके का पेस्ट है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमको कई सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से पता चलती है। पहली बात तो एप्रिकोनिया मेलेनोलुका की, देन उसके बाद जो है शुगर कैन पायरिला जो है वो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है, किस तरीके का पेस्ट है, साइंटिफिक नेम उसका क्या है। ठीक है, तो यहाँ इस क्वेश्चन के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो यहाँ पर डिस्कस हो चुके हैं। देन इसके बाद में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, न्यूक्लियोपोलीहेड्रल वायरस यानी NPV is the most effective for control of. देखो एनपीवी का जो मेन जो यूज में लेते हैं, किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लेते हैं भाई, इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा आपके हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। ठीक है, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा इसलिए जाएगा क्योंकि हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा एक तरीके क्या है, पॉलीफेगस इंसेक्ट पेस्ट है और इसका अटैक कई तरह की क्रॉप्स के अंदर देखा जाता है और इसका जो अटैक होता है काफ़ी सीवियर कंडीशन के अंदर सीवियर इन्फेस्टेशन इसका देखा जाता है। ठीक है, और इसको क्या होता है, एनपीवी जो होगा, एनपीवी कौन सा वाला होगा भाई, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा न्यूक्लियोपोलीहेड्रल वायरस। ठीक है, एच ए एन पी वी हम काम में लेते हैं और इसकी जो डोज होती है भाई वो डोज आपकी होती है ढाई सौ से पाँच सौ लार्वल इक्विवेलेंट। ठीक है, कितनी डोज होती है, ढाई सौ से पाँच सौ लार्वी इक्विवेलेंट पर हेक्टेयर के हिसाब से क्या करते हैं, इसका हम यूज लेते हैं। ठीक है, और यही चीज़ आपको एग्जाम में पूछी जाती है कि हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के लिए कौन सा एनपीवी काम में लेंगे, एच एन पी वी काम में लिया जाता है और कितनी कंसंट्रेशन कितनी डोज काम में लेते हैं उसकी, 250 to 500 larval equivalent per hectare के हिसाब से इसको काम में लिया जाता है। ठीक है, देन इसके बाद में जो नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखो which of the following is are entomopathogenic fungi. देखो एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई का मतलब क्या होता है, देखो एंटोमो का मतलब होता है इंसेक्ट, ठीक है, पैथोजेनिक का मतलब क्या होता है, पैथोजन। देखो क्या होता है, कोई ऐसा लिविंग ऑर्गेनिज्म जो क्या करे किसी इंसेक्ट के अंदर क्या करे, उसके अंदर क्या करे, किसी तरह की डिजीज को डिजीज को प्रमोट करे। ठीक है, तो ऐसा कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो किसी इंसेक्ट के अंदर डिजीज को प्रमोट करता है उसको क्या कहते हैं भाई, एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई कहते हैं। अब इसमें से हमारे पास में जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से हमको चूज करना है कि इसमें से एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई कौन सी है और कौन सी नहीं है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं ब्यूवेरिया बेसियाना एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई होती है क्या? हाँ भाई, ये क्या होता है, बिवेरिया बेसियाना जो है वो एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई है, ठीक है। फिर बात आती है Metarhizium anisopliae, Metarhizium anisopliae entomopathogenic fungi है क्या? जी हाँ, मेटारिजियम एनिसोपोली भी क्या है, ये एक तरीके की क्या है, एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई है, ठीक है। ट्राइकोडर्मा हजारियानम, भाई ट्राइकोडर्मा हजारियानम एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई है क्या? जी नहीं, ट्राइकोडर्मा हजारियानम क्या नहीं है, एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई नहीं है। ट्राइकोडर्मा हजारियानम का जो मैक्सिमम मेजर जो यूज़ है वो किस लिए किया जाता है भाई, जो डिजीज़ के माइक्रोबियल ऑर्गेनिज्म होते हैं। देखो इसका यूज़ कहाँ करते हैं हम, जो सॉइल बोर्न पैथोजन होता है। देखो सॉइल बोर्न पैथोजन होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हम किसका यूज़ में लेते हैं भाई, ट्राइकोडर्मा हजारियनम का यूज़ में लेते हैं। लेकिन हमको क्या बोला गया है कि which one is the entomopathogenic fungi, हमको यहाँ पर एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई के बारे में बताना है। तो अब जो इसके आंसर है वो हम देखेंगे बी और सी। बी और सी है क्या भाई? बी और सी नहीं होगा, ये इसका गलत आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन क्या है, ए एंड बी, तो ए और बी हमारा क्या है, राइट आंसर है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा स्टूडेंट्स, बी जाएगा, क्योंकि इसका जो आंसर क्या है, ए और बी, यानी बिवेरिया बेसियाना और मेटारिज्म एनिसोपोली जो है वो दोनों ही क्या है, एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई हैं। जबकि ट्राइकोडर्मा हजारियानम एंटोमोपैथोजेनिक फंजाई नहीं है। वो किसको कंट्रोल करने के लिए काम में ली जाती है भाई, सोइल बॉर्न पैथोजन को कंट्रोल करने के लिए काम में ली जाती है, जैसे कि फ्यूजेरियम हो गया आपके पास में, कोलेटोट्राइकम हो गया, इस तरह की जो डिजीज होती है उनको कंट्रोल किससे किया जाता है, ट्राइकोडर्मा हजारियानम से, ठीक है। तो इसका आंसर जाएगा बी, जो ऑप्शन है वो सही आंसर जाएगा इसका। इसी के साथ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the pest management should be done at. देखिए भाई ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि आप कब, आपको कब पता चलेगा कि अब इस पेस्ट को मैनेजमेंट करने के लिए, इस पेस्ट को मैनेज करने के लिए कंट्रोल मेजर अप्लाई करने चाहिए, ठीक है। और वो लेवल कौन सा लेवल कहलाता है कि जब हम किसी पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं, उस पर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते हैं, या फिर उसको क्या करते हैं हम कंट्रोल करने के लिए कुछ ना कुछ उपाय लगाते हैं या कंट्रोल जो प्रैक्टिसेस है उनको फॉलो करते हैं। तो देखो क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, the pest management should be done at, कि पेस्ट मैनेजमेंट कब करना चाहिए। देखो पेस्ट मैनेजमेंट जो है वो कौन से लेवल पे किया जाता है, हमेशा वो आपके किया जाता है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर किया जाता है, ठीक है। इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर क्या किया जाता है, हमेशा पेस्ट मैनेजमेंट को किया जाता है। और इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन बी होगा, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल जो है, ठीक है।
और फिर आती है हमारे पास में economic injury level. Economic injury level क्या नहीं होगा, इकोनॉमिक इंजरी लेवल पर तो क्या हो जाता है, मैक्सिमम डैमेज होने लगता है, ठीक है। यानी कि ईटीएल हमेशा क्या होता है, ईआईएल के नीचे होता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा स्टूडेंट्स वो कौन सा जाएगा, इकोनॉमिकल थ्रेशोल्ड लेवल पर हम क्या करते हैं, पेस्ट का मैनेजमेंट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। आई बात समझ में। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the main host tree for cultivation of lac insect. देखिए जो लेक इंसेक्ट के कल्टीवेशन के लिए हम कौन से ट्री को काम में लेते हैं या कौन सा एक ट्री जो है वो होस्ट हो सकता है, तो देखिए इसका जो राइट आंसर जाएगा भाई वो जाएगा आपका पलास, ठीक है। पलास जो है, पलास पर हम क्या कर सकते हैं, इसको ग्रो कर सकते हैं, किसको, लेक इंसेक्ट को ग्रो कर सकते हैं, उस पर रियर कर सकते हैं उसको, ठीक है। लेकिन देखो पीपल जो है, पीपल के ऊपर हम लेक इंसेक्ट को ग्रो नहीं कर सकते या उसको हम वहाँ पर उसकी रियरिंग नहीं कर सकते हैं। खेजड़ी पर भी इनकी रियरिंग नहीं की जा सकती है और बबूल पर भी इसकी रियरिंग नहीं की जा सकती है। क्यों नहीं की जा सकती भाई? देखिए इनके ऊपर क्या है, जो चींटियाँ जो होती है, रेड एंट्स जो होंगी, उनका अटैक ज़्यादा पाया जाता है पीपल, खेजड़ी और बबूल पर। इस वजह से क्या नहीं होता, वहाँ पर लेक इंसेक्ट को ग्रो नहीं किया जा सकता या फिर लेक इंसेक्ट की क्या नहीं होती, उस पर पॉपुलेशन जो है आगे बिल्डअप नहीं हो पाती। उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं हमेशा, पलाश जो ट्री है उसका हम यूज़ में लेते हैं, ठीक है। आई बात समझ में। देन नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, which is the best suitable species for bee culture. देखिए भाई कि हनी बी की कौन सी स्पीशीज़ है जिसको हम कल्चर करते हैं या फिर उसको वाइड लेवल पर हनी प्रोडक्शन के लिए पाला जाता है, ठीक है। इसके ऑप्शन हम एक एक करके देखेंगे। हम बात करते हैं फर्स्ट ऑप्शन की, एपिस डोरसाटा। भाई देखो एपिस डोरसाटा का जो कॉमन नेम है वो है रॉक बी, ठीक है। वो कौन सी है, रॉक बी है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो रॉक बी है वो कैसी होती है, साइज में सबसे बड़ी वाली मधुमक्खी होती है और जो इनका नेचर होता है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नेचर की होती हैं और क्या होता है, बड़ी गुस्सैल स्वभाव की होती है। और इनका जो छत्ता जो होता है या हम बोले हनी कॉम जो होता है वो कहाँ पाया जाता है जनरली, या तो बड़ी बड़ी चट्टानों पर पाया जाएगा या बड़ी बिल्डिंग्स पर पाया जाता है, ठीक है। तो इनका नेचर कैसा, एग्रेसिव होने की वजह से, और इनकी कॉलोनी क्या नहीं होती, स्टेबल नहीं होती, इस वजह से हम एपिस डोरसाटा को नहीं कल्चर कर सकते या इसको हम जो हनी प्रोडक्शन के लिए नहीं पाला जाता, ठीक है। दूसरी हम बात करें किसकी, एपिस फ्लोरिया। देखो एपिस फ्लोरिया जो है वो कैसी है, स्मॉल साइज की है, ठीक है। इसकी साइज़ क्या होती है, बहुत ज़्यादा स्मॉल होती है और इनके इनसे जो हनी जो बनता है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में हनी बनाती हैं ये, ठीक है। इस वजह से भी क्या नहीं किया जाता, इसको कल्चर नहीं किया जा सकता। एपिस इंडिका जो है, एपिस इंडिका को भी हम वाइडली यूज़ में नहीं लेते। बात करते हैं फिर हम लास्ट में जो ऑप्शन बचता है वो है एपिस मेलीफेरा।
भाई एपिस मेलिफेरा है, यही क्या है, ऐसी हनी बी की स्पीशीज है जिसको हम वाइड लेवल पर क्या करते हैं, हनी, हनी प्रोडक्शन के लिए पालते हैं। और इसका जो कॉमन नेम जो है इसको इटालियन, इसको क्या बोलते हैं, इटालियन हनी बी भी कहा जाता है। <clears throat> इटालियन हनी बी क्यों कहते हैं, क्योंकि हमने इसको कहाँ से इंपोर्ट किया था, इटली से इंपोर्ट किया था, ताकि हम हमारे इंडिया में क्या कर सके, इसको एस्टैब्लिश कर सकें और एस्टैब्लिश करके क्या कर सके, वाइड लेवल पर हनी प्रोडक्शन कर सके। इसलिए आप जब भी देखोगे कि हनी बी की जितनी भी कॉलोनीज जो होंगी, ठीक है, हनी बी की जितने भी हनी बी प्रोडक्शन के लिए जो भी हम स्पीशीज़ काम में लेते हैं वो कौन सी काम में लेते हैं भाई, एपिस मेलिफेरा काम में लेते हैं, जिसको इटालियन हनी बी भी बोलते हैं, या इसको यूरोपियन, या इसको हम बोलेंगे यूरोपियन हनी बी भी इसको कहा जाता है। आई बात समझ में? देखिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखो pheromones are also known as. देखो सबसे पहले तो मैं आपको चीज़ बता देना चाहता हूँ, फेरोमोन्स जो है, देखो फेरोमोन्स एक्चुअल में क्या है, हार्मोन्स ही हैं। अगर हम पी को अगर छुपा लेते हैं, ठीक है, तो एक तरीके क्या है, हार्मोन्स ही हैं। इसका मतलब क्या है, ये बॉडी के अंदर बनने वाले ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस जो क्या करते हैं, बहुत कम क्वांटिटी में बनते हैं, लेकिन बॉडी के जो बिहेवियरल और उसकी जो फंक्शनल एक्टिविटी को क्या कर सकते हैं, ये चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो फेरोमोन्स जो होते हैं इंसेक्ट की बॉडी के अंदर ना बन करके इंसेक्ट की बॉडी के बाहर सीक्रेट होते हैं वो, ठीक है। फेरोमोन क्या होते हैं भाई, इंसेक्ट की बॉडी के बाहर सीक्रेट होते हैं, इस वजह से इनको हम क्या बोल देते हैं भाई, एक्टो हार्मोन भी इनको कहा जाता है। क्या कहते हैं इनको, एक्टो हार्मोन भी कहा जाता है। तो फेरोमोन्स क्या होते हैं, फेरोमोन्स को और क्या कहा जाता है भाई, एक्टो हार्मोन्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो आपकी क्या है, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। फेरोमोन्स जो होते हैं इंसेक्ट की बॉडी के बाहर सीक्रेट किए जाते हैं, ठीक है, इस वजह से इनको क्या कहते हैं, एक्टो हार्मोन भी कहा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रोडोलिया कार्डिनेलिस। देखिए Rodolia cardinalis has been successful in controlling. देखो रोडोलिया कार्डिनेलिस को आपको मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि ये क्या है, ये भी एक तरीके की क्या है भाई, लेडी बर्ड बीटल की स्पीशीज है, ठीक है। ये भी क्या है, एक तरीके की लेडी बर्ड बीटल की स्पीशीज है, ठीक है। और इसका जो यूज़ है सबसे पहले किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया था, देखो इसको जो सबसे पहले इंपोर्ट किया गया था फॉरेन कंट्री से इसको इंपोर्ट किया गया था, और किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया है भाई, कॉटनी कुशन स्केल। देखो कॉटनी कुशन स्केल जो है वो क्या है, सिट्रस का, कॉटनी कुशन स्केल क्या है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है, ठीक है, सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है कॉटनी कुशन स्केल। और आ, ठीक है, और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है भाई, आइसीरिया परचासी।
इसका साइंटिफिक नेम क्या है? आइसीरा परचासी है, ठीक है। तो रोडोलिया कार्डिनेलिस को, ठीक है, रोडोलिया कार्डिनेलिस का जो कॉमन नेम है वो है वाइडिला बीटल, ठीक है, वाइडिलिया बीटल है। इसको, इसका कॉमन नेम क्या था? रोडोलिया कार्डिनेलिस। रोडोलिया कार्डिनेलिस को सबसे पहले किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया था भाई? कॉटनी क्यूशन स्केल को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया था, जिसका नेम जो है वो क्या है? आइसीरिया परचासी है। और ये क्या है? एक तरीके का सकिंग इंसेक्ट पेस्ट है। आई बात समझ में? चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Aphelinus mali has been successful parasite of parasite in controlling. देखो सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं कि जो एफेलिनस माली जो है ये, ठीक है, एफेलिनस माली क्या है भाई? एक तरीके का पैरासिटोइड है, ठीक है। एफेलिनस माली क्या है? एक तरीके का पैरासिटोइड है जो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है? ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा से, ठीक है। कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है? हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करता है। अब देखो एफेलिनस माली जो है वो कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया था भाई? सबसे पहले ये काम में लिया गया था एप्पल वुली एफिड को, ठीक है। एप्पल वुली एफिड को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया गया था कौन सा भाई? यह है आपके पास में एफिल, एफेलिनस माली जो है पैरासिटोइड है, जो किससे बिलोंग करता है? हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करता है। और किसको कंट्रोल कर रहा है ये? एप्पल वुली एफिड को, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या जाएगा? एप्पल वुली एफिड जाएगा, जबकि टोबैको कैटरपिलर को ये कंट्रोल नहीं करता, ना ही मैज स्टेम बोरर को और ना ही शुगर केन टॉप बोरर को, ठीक है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन इसके बाद में जो है the pupation of fruit fly takes place in, भाई देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो प्रश्न है कब पूछा गया था? ये अभी राजस्थान जेट Ph.D का जो एग्जाम था एंटोमोलॉजी का 2021 के अंदर ये प्रश्न हम आ, प्रश्न आपसे पूछा गया था, जिसके अंदर पूछा गया था कि जो fruit फ्लाइज जो होती fruit फ्लाइज जो होती है उसका प्यूपेशन कहाँ होता है, ठीक है। fruit फ्लाइज का प्यूपेशन कहाँ होता है भाई? जनरली जो fruit फ्लाइज है, या हम बात करें कि जहाँ पर इनका अटैक होता है वो उसी पे हमको देखने के लिए मिलता है, लेकिन fruit फ्लाइज जो होंगी, ठीक है, यानी बैक्टोसेरा डोर्सेलिस जो है उसका अटैक कहाँ होता है भाई? आ, fruit के ऊपर देखा जाता है, लेकिन प्यूपेशन जो होगा वो कहाँ होगा? प्यूपेशन होगा वो सोइल के अंदर होगा, ठीक है। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ ले, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है और इसके कई सारी वो पॉसिबिलिटीज़ रहती है कि आपको एग्जाम में पूछा जाए, क्योंकि fruit फ्लाइज के जो प्यूपेशन साइट होती है वो अलग अलग होती है, बट मेजर जो प्यूपेशन साइट है fruit फ्लाइज की वो कहाँ होती है भाई? सोइल के अंदर होती है, ठीक है। आई बात समझ में? देन उसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, maize stem borer hibernate in which stage. देखो मेज का जो स्टेम बोरर है वो कौन सी स्टेज में हाइबरनेट करता है, तो देखो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा आपके प्यूपा। देखो भाई प्यूपा जो होता है वो क्या होता है कि कहाँ होता है, प्यूपेशन साइट कहाँ होती है, inside the stem, inside the stem. भाई इसमें क्या होता है, प्यूपा जो कहाँ होता है वो स्टेम के अंदर मौजूद होता है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है ये आराम से जो इसकी हाइबर हाइबरनेशन में चला जाता है और नेक्स्ट ईयर जब भी दोबारा क्रॉप को ग्रो किया जाएगा तो उस कंडीशन में स्टेबल से बाहर निकल कर क्या होगा, ये दोबारा इसकी क्या आने स्टार्ट हो जाएगी, जो पॉपुलेशन दोबारा फिर से स्टार्ट होगी, दोबारा से क्या करना स्टार्ट करेंगे, फिर ये क्रॉप को इन्फेक्ट करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, इसी के साथ हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस करेंगे। देखो which insect can survive at high temperature and low humidity. देखिए सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जब भी हम बात करते हैं कि इसके हायर टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी, तो देखिए दोनों ही कंडीशन जो है जनरली कब प्रोड्यूस की जाती है, जब हम बात करते हैं किसकी, स्टोर ग्रेन जो इंसेक्ट होते हैं, ठीक है, या ऐसे इंसेक्ट जो कहाँ लगते हैं जनरली स्टोर पे स्टोर ग्रेन्स पर लगते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए इस तरह कंडीशन काम में ली जाती है कि वहाँ क्या कर दिया जाता है, टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया जाता है और ह्यूमिडिटी को लो कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है मैक्सिमम जो स्टोर ग्रेन पेस्ट है वो डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। लेकिन फिर भी एक स्पीशीज ऐसी है जो हाई टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी पर भी क्या होती है, सर्वाइव करती है। वो कौन सा है, देखो हम बात करते हैं एक एक ऑप्शन की। खपरा बीटल, भाई खपरा बीटल हाई टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी को सर्वाइव कर सकता है क्या? जी बिल्कुल। खपरा बीटल क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो इसलिए होगा क्योंकि हायर टेम्परेचर ये मोर लगभग 49 डिग्री सेंटीग्रेड या 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या होता है, सर्वाइव कर सकता है, और लो ह्यूमिडिटी के अंदर भी क्या हो सकता है, ये सर्वाइव कर सकता है, जबकि ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर बाकी के जो इंसेक्ट होते हैं वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं या उनका सर्वाइवल रेट क्या होता है, बिल्कुल कम हो जाता है। ठीक है, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। और जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा हाई टेम्परेचर का और लो ह्यूमिडिटी का, तो हमेशा कौन सा होगा, खपरा बीटल होगा। और खपरा बीटल भी क्या है भाई, एक तरीके का पॉलीफेगस पेस्ट है। पॉलीफेगस पेस्ट कैसे है, इसका अटैक कई तरह के अलग अलग स्टोर ग्रेन पेस्ट के अंदर क्या होता है, इसका अटैक देखा जाता है। और खपरा बीटल जो है वो किस तरीके का पेस्ट है, ये है आपके पास में स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट।
ठीक है, स्टोर ग्रेन पेस्ट की कैटेगरी के अंदर आता है। मतलब खपरा बीटल का जो मैक्सिमम अटैक होगा वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ देखने के लिए मिलेगा, जो ग्रेन्स होते हैं, जो स्टोर स्टोर करके रखे हुए ग्रेन्स होते हैं, वहाँ पर इसका हमको मैक्सिमम अटैक दिखाई देगा। ठीक इसी तरीके से जो राइस वीविल है, राइस वीविल भी क्या है, store grain store grain pest है। और जो रस्ट रेड फ्लावर बीटल है ये भी स्टोर ग्रेन पेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। Then एंगुमस एंगुमस ग्रेन मोथ जो है ये भी स्टोर ग्रेन पेस्ट की कैटेगरी में ही आते हैं। लेकिन खपरा बीटल जो है वो polyphagous store grain store grain pest है। तो इसी के साथ हमारी जो आज की जो 20 क्वेश्चंस की श्रृंखला थी जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो अभी कंप्लीट हो गई है। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास के अंदर और नए जो क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम के लिए। आज की क्लास के लिए इतना ही।